बिलासपुर गांव एक ऐसा गांव है जहां हर बार नई नई परेशानियां आती रहती हैं, कुछ छोटी तो कुछ बहुत ही भयानक। आज हम बात करने वाले हैं उस परेशानी की जो पूरे गांव को विध्वंस की ओर लेकर जाती है। एक बार की बात है, बिलासपुर गांव में रामू अपनी दिनचर्या में व्यस्त होता। वो रोज की तरह बकरी चराने उन्हें जंगल की ओर लेकर जाता और उनके पास ही अपना दिन व्यतीत कर रहा होता। और वही सेठ अपने रोजाना के लालची हरकतों से बाज नहीं आता और लोगों को ठग रहा होता। राजू रानी अपनी मां के पास जाते और बोलते,
माँ, कई दिनों बाद गर्मी की छुट्टियां आई है, हमें घूमने जाने का मन कर रहा है। क्यों ना आप कहो तो हम लोग जंगल की शेर करके आए, बहुत मज़ा आएगा। माँ, जंगल गए काफ़ी दिन हो गए। वह का माहौल और वातावरण हमें बहुत पसंद आता है।
हाँ माँ, रोज तो स्कूल जाते ही थे, फिर स्कूल से आके घर में भी पढ़ाई। अब गर्मी की छुट्टियां इतने दिन बाद मिली हैं, छुट्टियों का मज़ा लेने दो ना। हमें जंगल घूमने का बहुत मन कर रहा है।
हाँ मेरे बच्चों, क्यों नहीं, मैं तुम्हें जाने से मना नहीं करूंगी, लेकिन ध्यान से जाना। जंगल में बहुत खतरनाक जानवर भी होते हैं जो तुम्हें नुकसान पहुंचा सकते हैं। और समय से पहले घर आ जाना, ज्यादा अंधेरा नहीं करना। जाओ और अपने छुट्टियों का मजा लो।
उसके बाद राजू और रानी अपना सफर का मजा लेते हुए जंगल की तरफ जाने लगते। ये कुछ दूर गए ही होते हैं कि उन्हें एक कछुआ दिखाई देता जो काफी विशाल होता। उसे देखते ही रानी बोलती,
अरे बाप रे, इतना विशाल कछुआ तो मैंने अपने जीवन में पहली बार देखा है राजू। ये हमें कोई नुकसान तो नहीं पहुंचाएगा ना? ये जितना मनमोहक दिख रहा है उतना खतरनाक भी हो सकता है, इसलिए हमें यहाँ ज्यादा समय नहीं बिताना चाहिए। चलो आगे चलते हैं।
इतना बोलते ही ये लोग यहां से आगे की ओर जाने लगते। ये कुछ दूर गए ही होते हैं कि सामने इन्हें एक तलवार दिखाई देता जो बहुत ही चमक रहा होता।
रानी, ये देखो, ये कैसी तलवार है और ये इतना चमक कैसे रहा है? कहीं ये कोई जादुई तलवार तो नहीं? अगर ये जादुई तलवार होता तो बिच जंगल में क्या कर रहा होता? मुझे लगता है ये किसी शिकारी का है जो शिकार करते वक्त गिर गया होगा। चलो, ये हमारे लिए अच्छा हुआ, इस तलवार को हम अपने साथ ले लेते हैं।
जंगल में कोई जानवर हमें नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगा तो उससे बचने में ये हमारे काम आएगा।
हाँ राजू, ये हमारे बहुत काम आएगा। चलो अब इस तलवार को लेकर जंगल की शेर करते हैं। हमारे पास ज्यादा समय भी नहीं है। माँ बोली है शाम होने से पहले घर आ जाने के लिए।
उसके बाद राजू इस तलवार को जैसे ही उठाने जाता, उसे अचानक से झटका लगता और चक्कर जैसा लगने लगता और देखते ही देखते राजू बहुत ही विशाल हो जाता, जिसे देखते ही रानी घबरा जाती और बोलती,
राजू, तुम्हें क्या हो गया? तुम अचानक से इतने विशाल कैसे हो गए? मुझे बहुत घबराहट हो रही है। राजू, मैं माँ को क्या जवाब दूंगी? तुम ऐसे गांव में जाओगे तो गांव वाले क्या सोचेंगे? जरूर इस तलवार में ही कुछ है जिसे छूते ही तुम इतना विशाल हो गए। कहीं ये कोई शापित तलवार तो नहीं? हाँ राजू, ये शापित तलवार ही है, नहीं तो ये बिच जंगल में क्या कर रहा होता।